Prof.dharmender sharma जी से समय समय पर देश के विभिन्न हिस्सों में मिल सकते हैं।
गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि। गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि।
अन्य दिनों में शर्मा जी अधिकतर दिल्ली में रहते हैं।
जय माँ इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज का पंचांग 22 दिसंबर 2019, दिन रविवार, पौष मास, कृष्ण पक्ष, संवत 2076, तिथि एकादशी, नक्षत्र स्वाति, राहु काल साढ़े चार से छः, दिशा शूल पश्चिम दिशा। आज हम दर्शकों को बात करेंगे शयन कक्ष की। शयन कक्ष में कई बार कुछ चीज़ें बढ़ाने से और घटाने से ज़िंदगी में एक बहुत बड़ा परिवर्तन आता है। vastushashtra के लिहाज से शयन कक्ष में कुछ चीज़ें कदापि नहीं रखनी चाहिए और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं रखने से जीवन में एक बहुत बड़ी तब्दीली आती है, एक बहुत बड़ा शांति का अनुभव हमें होने लगता है। कई बार हम देखते हैं कि व्यक्ति अपने शयन कक्ष में भोजन करता है, खाना खाता है और बहुत लोग तो बेड पर बैठकर ही खाना खाते हैं और झूठे बर्तन यदा कदा वहीं रख दिए जाते हैं। तो हमेशा ध्यान रखें, कदापि शयन कक्ष में झूठे बर्तन ना रखें। जो शादीशुदा लोग हैं, अगर आप अपने शयन कक्ष में, अपने बेडरूम में यदि आप इस प्रकार से बर्तन रखते हैं तो ख़ास तौर से रोग उत्पन्न होते हैं और उन रोगों में ज़्यादातर पत्नी बीमार रहेगी। आपके शयन कक्ष में आपके झूठे बर्तन, अब आप कहोगे इससे होता क्या है? देखो, झूठ किसी भी चीज़ की होती है, चाहे वो आ, सफाई के रूप में हो, बर्तनों के रूप में हो, और चाहे हम किसी के साथ झूठ बोल रहे हो, तो झूठ तो बुरा ही होता है ना, झूठ अच्छा तो नहीं होता ना। तो इसीलिए आपके शयन कक्ष में, आपके बेडरूम में आप कदापि झूठे बर्तन ना रखें। इससे पत्नी का जो शरीर होता है उसमें नाना भांति के धीरे धीरे रोग लगते चले जाते हैं। शायद आप पहली बार ये बात आज सुन रहे होंगे। दूसरी बात, शयन कक्ष में कदापि झाड़ू ना रखें। कई बार बहुत लोग बेड के नीचे झाड़ू रख लेते हैं, तो शयन कक्ष में झाड़ू नहीं रखनी चाहिए। अब एक सवाल आपका भी है, बहुत लोग कहेंगे साहब हमारे पास तो रूम ही एक है, हम क्या करें?
बात आपकी भी सही है। तो ऐसी स्थिति में आप रात में झूठे बर्तन छोड़ें ही ना, उनको वॉश कर दें, धो करके साफ करके तब रखें। ओके, इतना तो हम कर सकते हैं। अब रही झाड़ू की बात, तो कदापि इसको बेड के नीचे ना रखें, एक तरफ रख लें। अगर रूम एक भी है तो और भी तो कहीं थोड़ी बहुत उसमें दाएं बाएं आजू बाजू कहीं जगह हो सकती है, तो वहाँ रख लें उसको। दोनों बातों का आपको उत्तर मिल गया। क्योंकि आजकल लोग तर्क वितर्क बहुत करते हैं, विश्वास बाद में करते हैं, तर्क वितर्क पहले करते हैं। इसलिए हमारा भी दायित्व बनता है कि आपके पहले तर्क वितर्क कुतर्क का जवाब भी आपको देते चले। आगे बढ़ते हैं। शयन कक्ष में अगर आपको कोई भी फूल पसंद है, लाइक चमेली है, गुलाब है, कोई भी आपको जो फूल पसंद है, अक्सर अपने सिरहाने शयन कक्ष में आप ताज़े फूल रात्रि के समय थोड़े बहुत ज़रूर रखें। दिन में फ्रिज में रख लें या शाम को ही ले आएं। सोते समय आपके पास एक छोटा सा गुलदस्ता, बशर्ते चाहे एक गुलाब हो, बशर्ते चाहे थोड़ी सी चमेली के फूल हों खिले हुए, आप सुगंधित पुष्प अपने शयन कक्ष में रखें। इससे नींद के ऊपर भी प्रभाव पड़ता है, मनोमस्तिष्क के ऊपर भी प्रभाव पड़ता है और इससे जीवन में स्फूर्ति और ताजगी रहती है। आप इसको करके देखें। एक चीज़ आपको और बता दें, आप जहां सोते हैं, आपका जो फेस डायरेक्शन है उसके ठीक सामने कोई बड़ा मिरर नहीं होना चाहिए। अक्सर हमने देखा है कि आप सो रहे हैं, आपके ठीक सामने एक बड़ा सा मिरर होता, तो बड़ा मिरर नहीं होना चाहिए, ये अशुभ होता है, ये अच्छा नहीं होता। अब आप तोड़िएगा मत, नहीं, बहुत लोग मेरी आवाज़ सुनने के बाद कहेंगे हमारे घर में तो है। आप एक कर्टेन बना लें, एक कर्टेन बना लें, एक पतला सा पर्दा बना लें जो उसको कवर कर ले। बस रात में जब सोएं तो उस मिरर के ऊपर कर्टेन कर दें। इतना हम कर सकते हैं। देखो, हर सवाल का संसार में जवाब है, समस्याएं हैं तो समाधान भी है। तो आप कर्टेन कर दिया करें उसके ऊपर, इस चीज़ का भी आप सख्त ध्यान रखें। जिन जातकों को मानसिक वेदना बहुत रहती है, मीठी नींद नहीं आती, बहुत ज़्यादा दिक्कतें रहती हैं, तो ऐसी स्थिति में रात में रात्रि सूक्त पढ़ लिया करें, रात्रि सूक्त पढ़ा करें। और दूसरी बात, देसी घी का, प्योर देसी घी का एक छोटा सा दीप महाशयन कक्ष में जरूर प्रज्वलित करें। और यदि कपूर का दीपक हर शुक्रवार थोड़ा सा कपूर जलाया जाए बेडरूम में, शयन कक्ष में, तो इससे भी बहुत अच्छे से आपको रिलीफ मिलेगा। आप ये करके देखें।
रात्रि सुख तो बहुत अच्छी चीज़ है। और अब वैसे टॉपिक तो है कि शयन कक्ष में क्या रखें क्या ना रखें, वो बात है, लेकिन लालच आ जाता है, आपको मन करता है ज़्यादा से ज़्यादा बता दें। एक मंत्र होता है जिन्हें बहुत कमज़ोर नींद आती है, या देवी सर्वभूतेषु निद्रा रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इस मंत्र को भी हम पढ़ के चार पांच बार सो सकते हैं, बहुत अच्छा रहेगा। तो कुछ ऐसी छोटी छोटी सी बातें हैं जो हमें अपने बेडरूम के प्रति भी सजग रहना चाहिए। जहाँ हम रहते हैं, जहाँ हम खाते हैं, जहाँ हम सोते हैं, एक बहुत बड़ा हमारा ध्यान जाना चाहिए कि कहीं हमसे कोई गलती तो नहीं हो रही है। बेड के नीचे झाड़ू रखेंगे, बेचैनी सी रहेगी और कहीं ना कहीं लक्ष्मी का प्रारूप, धन का रूप जो होता है वो भी आपका कमज़ोर होगा, बरकत का रूप कमज़ोर होगा। झूठे बर्तन कदापि नहीं रखने, जो मैंने आज आपको बताया। अब एक चीज़ और ध्यान से सुन लें मेरी बात को। आपका जो शयन कक्ष है, शयन कक्ष में टूटी हुई चीज़ें ज़्यादातर ना रखें। कई बार टूटी हुई क्रॉकरी, टूटे हुए ग्लास, टूटे हुए शीशे, टूटे हुए फ्रेम, टूटी हुई चप्पल, टूटे हुए कंघे, टूटे हुए बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, आपके ब्रेसलेट या कुछ भी, बहुत सारी चीज़ें। तो टूटा हुआ कोई भी सामान ज़्यादातर कोशिश करें अपने बेडरूम में ना रखें। तो टूटा हुआ सामान भी बेडरूम में नहीं रखना चाहिए। तो ये कुछ बातें हैं, आप नोट कर लीजिएगा। और हमारे vastu से संबंधित अनेकों पार्ट हमने बनाए हैं, तो हम आप हमारे जो अनेकों vastu से संबंधित पार्ट हैं उनको भी सुन लीजिएगा, आपको नॉलेज बढ़ेगी। और छोटी-छोटी चीज़ें यदि हम जीवन में अप्लाई करते हैं तो बहुत अच्छे से आनंद आएगा। दर्शकों, 26 दिसंबर 2019 का सूर्य ग्रहण है। हमने पार्ट टू बनाया है कि कैसे हम सूर्य यंत्र को बनाएं। सूर्य यंत्र जिस घर में बन जाए और उस घर में रहता है पूजा के दरबार में, और उसको हम प्रतिदिन धूप दीप करते हैं, इससे घर में आय बढ़ती है, वृद्धि बढ़ती है, लक्ष्मी का निवास होता है, नवग्रहों के राजा सूर्य प्रसन्न होते हैं और नवग्रह भी प्रसन्न हो जाते हैं। तो इस बार हमें कैसे सूर्य यंत्र बनाना है, हमने 26 दिसंबर के एपिसोड में बना दिया है और वो हमने यूट्यूब पर अपलोड कर दिया है, आप उसको सुन सकते हैं। ग्रहण के ऊपर part one, part two. Part two में ये सारी बातें हैं कि कैसे किस मंत्र को पढ़ेंगे और हम कैसे उस दिव्य यंत्र को बनाएंगे। ये यंत्र आप अपने लिए, बच्चों के लिए, सिस्टर के लिए, भाई के लिए, किसी के लिए बनाकर भी उनको आप गिफ्ट कर सकते हैं, भेज सकते हैं और वो पूजा के दरबार में रखें। लेकिन किसी भी तरह का मानसिक रूप में ध्यान रखें। जितने प्रेम से आप इस यंत्र को बनाएंगे, जितनी एक, एक तरह से अंदर की जो एक वो होती है ना कि मिठास होती है, हम कोई कोई चीज़ बहुत मन से दिल से किसी को बना करके दे रहे हैं या अपने लिए बना रहे हैं, एक बहुत विश्वास के साथ बनाइए, निश्चित आपको लाभ मिलेगा। बाकी आप हमारे दोनों पार्ट ध्यान से सुन लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। आइए दर्शकों, समय हो चला आज की ध्यानमाला का। आज की ध्यानमाला में जोड़ते हैं माँ दुर्गा से।
ॐ सिन्दूरारुणविग्रहां त्रिनयनां माणिक्यमौलिस्फुरात् स्तारानायकशेखरं स्मितमुखी भापेन वक्षोरुवां पाणिभ्यामलपूर्णरत्नचषकां रत्नोत्परां बिभ्रति सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणां ध्यायेत्पराम् अम्बिकां। खड्गं चक्रगदेषु चापपरिगान् शूलम्बुसुण्डिं शिरा शङ्खं संददतीं करे स्त्रीनयनां सर्वाङ्गभूषावृतां नीलासमद्युतिमास्य पाददशकां सेवे महाकालिकां यामास्तो स्वपितैहरो कमलजो हन्तुं मधुं कैटवम्। विद्युद्दाम समप्रभां मृगपते स्कन्दस्थितां भीषणां कन्याविः करवालखेटविलसा धस्ताविरासेवितां हस्तेश्चक्रगदाशिखेटविशिखां चापं गुणं तर्जनीं बिभ्राणामलिलात्मिकां शशिधरां दुर्गां त्रिनेत्रां भजे।
कवच बना लें, ध्यान करें, माँ भगवती का आशीर्वाद आपके ऊपर बरस रहा है। ओम बोलते हुए नेत्र खोलने सामान्य हो जाए। और हमने मंत्र लेखन के लिए पूरे विश्व से गुहार लगाई है। सवा करोड़ ओम नमः शिवाय मंत्र लेखन हमें करना है। महिलाएं नमः शिवाय लिखेंगी और पुरुष ओम नमः शिवाय लिखेंगे। 26 दिसंबर का ग्रहण है, एक पतली सी कॉपी ले लें या जैसा मर्जी ले लें और आप कम से कम आठ दस लोगों को इस मंत्र लेखन से जोड़ें, ग्यारह लोगों को जोड़ें। हमारे पास फ़ोन आने शुरू हो गए हैं, जो मेन हेड रोल अदा करेंगे उनके नाम आने शुरू हो गए हैं कि शर्मा जी मेरा ये नाम है, मैं यहाँ से बोल रहा हूँ और मैं मैंने दस कॉपी बांटी हैं, मैंने पंद्रह कॉपी बांटी हैं, मैंने पच्चीस कॉपी बांटी हैं और लाल पेन दी है। तो ये मंत्र लेखन का कार्य बहुत अच्छे से होना चाहिए। और आप हमारा एक एपिसोड है आओ मंत्र लेखन शुरू करें, ये आप, आप हमारा एपिसोड दो चार रोज़ पुराना ही है, ये सुन लीजिए, उससे आपको पूरा पता लग जाएगा कि उससे क्या लाभ होगा और हमें कैसे मंत्र लिखना है। हमने आपसे एक रोज़ पहले कहा था ना, हम आपसे कुछ कराना चाहते हैं, तो हमारा यही मंतव्य है कि आप सब मंत्र लेखन से जुड़ें। महिलाएं नमः शिवाय लिखें, पुरुष ओम नमः शिवाय लिखें। अब जैसे फिर थोड़ा सा बता देता हूँ दो मिनट के लिए कि आप जैसे अपने शहर में जहाँ भी रहती हैं या रहते हैं, आप पांच लोगों को जोड़िए, इतना ही आपके लिए बहुत है। और उन पांच लोगों से भी कहिए एक एक दो दो लोगों को जोड़े। तो या तो आप अपनी तरफ से एक कॉपी और लाल पेन गिफ्ट करिए, अच्छे काम में गिफ्ट देना चाहिए। भगवान देखते हैं, भोलेनाथ देखते हैं, शंभुनाथ देखते हैं, आपकी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। और यदि वो स्वयं अपने लिए एक लाल पेन, बॉल पेन हो, स्केच पेन हो, कैसे भी पेन से लिख के भेजें, कॉपी चाहे लाइन वाली हो या प्लेन पेपर वाली हो, कैसी भी हो, बस इसमें इतना ध्यान रखें जितने मंत्र आपने लिखे हैं लास्ट में अपना एड्रेस, अपना नाम, मोबाइल नंबर और कितना मंत्र लेखन आपने उस कॉपी में किया। पाँच सौ मंत्र लिखे हैं, आठ सौ मंत्र लिखे हैं, ग्यारह हज़ार मंत्र लिखे हैं, तो वो आप ज़रूर भेजिए, क्योंकि सवा करोड़ का संकल्प है। छब्बीस दिसंबर से ये शुरू करना है, चाहे छब्बीस दिसंबर के दिन शुरुआत कर लें, चाहे पाँच बार लिखें, ग्यारह बार लिखें, एक कॉपी उस दिन बना लें, ठीक है। तो ज़रूर आपने मंत्र लेखन का कार्य प्रारंभ करना है, औरों से भी कराना है सब। और ये इसमें संकल्प क्या होगा कि हे भोलेनाथ, मैं आज से आपका ये मंत्र लेखन प्रारंभ कर रही हूँ या कर रहा हूँ, बस मुझे आप शक्ति दें, हिम्मत दें और आपका हमेशा मुझे आशीर्वाद मिलता रहे, मेरे घर में सुख शांति रहे और मेरी मनोकामनाएं पूर्ण हो। इसके बाद जब आपने अगर दस लोगों से लिखवाना है, उनसे बोल दीजिए, वो लिख करके कॉपी आपको दे देंगे और आप हमारे पते पर, जो भी हेड हैं हमारे पते पर वो पूरा आप उसको भेज देंगे। इसके बाद हम भगवान शंभू के चरणों में आपके मंत्र लिखे हुए रखेंगे। जितने लोगों का आपने नाम भेजा है, सबने कॉपी पे लिखा ही होगा पीछे की तरफ कि मैं मीना कुमारी, मैं महेश कुमार, मैं सुरेश कुमार, सबका नाम फ़ोन नंबर होगा। सबके नाम से एक विशेष प्रकार का दैवीय हम यज्ञ कर रहे हैं। इसमें किसी तरह से हम कोई आपसे पैसा नहीं लेंगे, किसी तरह का कोई आपका खर्चा नहीं है, बहुत अच्छा आपको लाभ मिलेगा। और इसके बाद आपने अगर 10 लोगों से लिखवाया है तो 10 लोगों का कॉपी के पीछे नाम होना चाहिए, उन सबके मोबाइल नंबर आदि होने चाहिए, एड्रेस होने चाहिए, और जो मुखिया एक एक मुखिया है, हेड है, हम उनको अपनी तरफ से पंचमुखी रुद्राक्ष उस यज्ञ में सिद्ध कर करके भेजेंगे। चाहे वो रुद्राक्ष हमेशा के लिए पहन सकते हैं और या उसको अपने घर के पूजा के दरबार में आप रख सकते हैं। और बहुत सारी बातें डिटेल में प्रतिदिन के कार्यक्रम में बताता रहूँगा। बस फिलहाल के लिए इतना संदेश है। 26 तारीख से आप मंत्र लेखन प्रारंभ करें, मुश्किल से 5 मिनट लगेंगे। और किस समय करना है? सुबह 8 से 11 के बीच, जिस वक्त ग्रहण होगा, क्योंकि ग्रहण में लिखी गई कोई चीज़, ग्रहण में बनाया गया यंत्र और ग्रहण में की गई साधना अनंत फलदायी मानी जाती है। कल फिर मिलेंगे कुछ अन्य बातों के साथ, इन्हीं शब्दों के साथ वाणी को विराम देते हैं। जय मां इंद्राक्षी।
इस कार्यक्रम में सबसे अच्छा मुझे ये लगा कि पूजा सब लोग मिल के कर रहे हैं, सब अपने अपने जगह में। घर में भी पूजा होती है तो प्रधान लोग पूजा करते हैं, बाकी लोग उसमें सम्मिलित नहीं होते हैं। लेकिन यहाँ पर जो व्यवस्था है वो सबसे अच्छा लगा। मैंने नागपुर शिविर अटेंड किया था, उसके बाद यहाँ भी आया, इसी चीज़ को देखते हुए कि अच्छा लगा। और पंद्रह दिन हो गया लगभग नागपुर शिविर करते हुए, उसके बाद मानसिक शांति बहुत मिल रही है, बहुत अच्छा महसूस हो रहा है। समस्याएं तो ज़िंदगी में रहेंगी ही, लेकिन उसे कैसे जूझा जाए इसकी शक्ति अंदर से महसूस हो रही है कि अब हम कैपेबल हैं उसको फेस करने के लिए।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।